नमस्कार दोस्तों, Online Form Official चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको Rashtriya Military School Ajmer की various post of group C की भर्ती के बारे में बताऊंगा। तो भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक देखें और अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर भी करें। तो देखिए दोस्तों, यह है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, हमें यहाँ पर सारी जानकारी मिल जाएगी। शुरू में लिखा हुआ है Rashtriya Military School Ajmer Rajasthan, और नीचे चलकर आपको employment notice for the various post of group C category देखने को मिल जाएगा, यानी कि ग्रुप सी के यहाँ पर भर्ती निकली हुई है। अब नीचे चलकर आपको सीधा post, pay scale, age, group C और नंबर ऑफ पोस्ट और कैटेगरी और Qualification के बारे में जानकारी दी गई है। जैसे कि सिंपली मैं आपको एक बता दूं, पहली है हॉस्टल सुपरिटेंडेंट। तो यहाँ पर जो पे लेवल होगा वो लेवल 5 का होगा और जो आपकी उम्र होनी चाहिए वो 21 से लेकर 35 के बीच में होनी चाहिए। और जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो एक है और जो कैटेगरी है वो ई एस एम के लिए रिजर्व है। और अगर Qualification की बात करते हैं तो आपके पास कम से कम ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए और आपको हिंदी और इंग्लिश में जानकारी होनी चाहिए। Experience in running a hotel school training coaching centre children, यानी कि हॉस्टल और स्कूल ट्रेनिंग में कैसे काम करते हैं ये जानकारी आपको होनी चाहिए। और इसके बाद सी पॉइंट में आपको बताया गया है कि अकाउंट्स का हैंडलिंग और बुक्स की कीपिंग कैसे करनी है ये भी आपको पता होना चाहिए। और डी में ability to coach in major games, यानी गेम्स में आप कोच के रूप में भागीदारी निभाएंगे। तो दोस्तों इसी तरह से आप सभी जो वैकेंसीज हैं उनके बारे में पढ़ सकते हैं। जो दूसरा माली है, इसके बाद सफाई वाला, इसके बाद वॉशरमैन और इस तरह से यहाँ पर कुछ और पोस्ट के बारे में जानकारी दी गई है। तो इस पूरे टेबल में आप अलग अलग पोस्ट की अलग अलग पे लेवल, एज और Qualification के बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसके बाद जो प्लेस 2 है इसमें आपको बताया गया है कि आपका एग्जाम का प्लेस कहाँ पर होगा। तो जो आपके एग्जाम होंगे वो होंगे Rashtriya Military School Ajmer में। और इसके बाद जो 3 पॉइंट है इसमें आपको बताया गया है कि आपका पहले रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद स्किल टेस्ट होगा और जो मेरिट है वो इन्हीं के बेस पर तैयार की जाएगी। और इसके बाद आपके एग्जाम की डेट दी गई है 17 अक्टूबर 2021 को जो है आपका एग्जाम होगा। हालांकि दोस्तों ये कंफर्म नहीं है, लेकिन इस तारीख को आपका हो सकता है। और इसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। और इसके बाद जो पॉइंट 6 है इसमें आपको बताया गया है कि जिस दिन ये एप्लीकेशन नोटिस जो है जारी हुआ था उससे लेकर 45 दिन के अंदर आपको आपका Application Form जो है वो department के पास भेजना होगा। और दोस्तों यहाँ पर उसकी फीस भी दी गई है, टोटल 100 रुपया फीस है जो कि आपको इंडियन पोस्टल ऑर्डर से पे करनी होगी। और अगर आप हमसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया ग्रुप्स के लिंक दिए हुए हैं, उन लिंक्स पर क्लिक करके आप हमसे पर्सनली जुड़ सकते हैं। अब इसके बाद आगे चलकर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, तो नीचे चलकर देखिए information about important requirement. तो यहाँ पर एज के बारे में बताया गया, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज में छूट मिल जाएगी, जैसे कि एस सी एस टी को 5 साल की, और अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको 3 साल की छूट मिल जाएगी। और अगर आप पी एच यानी कि फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट हैं तो आपको 10 साल की यहाँ पर छूट मिल जाएगी। और अगर बात करते हैं तो फीस की, तो अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको 100 रुपये का इंडियन पोस्टल ऑर्डर पे करना होगा और ये फीस दोस्तों नॉन रिफंडेबल यानी कि वापस नहीं होगी। लेकिन अगर आप एस सी एस टी या पी एच या फिर एक्स सर्विसमैन है तो ये आपको फीस पे नहीं करनी है। अब इसके बाद आपके फोटोग्राफ्स के बारे में बताया गया है, आपका recent coloured passport size photograph होना चाहिए जिस पर डेट और नेम लिखा होना चाहिए। और आपका जो इन्वेलप होगा इसमें आपको 2 अलग से फोटोग्राफ डालने होंगे। और इसके बाद आगे चलकर आपके टोटल जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनके बारे में जानकारी दी गई है कि आपको जो एप्लीकेशन लेटर है उसके साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं। तो पहला है सिंगल आपका फोटोग्राफ जो कि डुअल असिस्टेड होगा और इसके बाद आपके photocopy of all marksheets, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, टेस्टिमोनियल, इन सब की मार्कशीट जो है उसकी फोटोकॉपी भेजनी है। हालांकि दोस्तों आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजने होंगे। और उसके बाद आपके दो सेल्फ एड्रेस इनवलप जिन पर बयालीस रुपए की स्टाम्प लगी होगी और इसके बाद आपकी कास्ट सर्टिफिकेट का फोटोकॉपी और अगर आप नॉन क्रीमी लेयर, लेयर हैं तो उसका सर्टिफिकेट का कॉपी भी आपको डालना होगा। और साथ में अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से भरने, भरते हैं तो उसका इनकम और एसेट सर्टिफिकेट जो है आपको आपके एप्लीकेशन लेटर के साथ अटैच करना होगा। अब इसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दी गई है। तो यहाँ पर जो पहला है वो हॉस्टल सुपरिटेंडेंट के लिए है, तो इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो रिटन टेस्ट और subject to qualification in skill test यानी कि रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के बेस पर की जाएगी। अब इसके बाद आगे चलकर scheme of examination for माली, सफाई वाला, वाशरमैन और टेबल वाटर, टेबल वेटर, इन सब के लिए दी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल चार पार्ट्स होंगे, जनरल इंटेलिजेंस के, जनरल अवेयरनेस के, इंग्लिश के और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के। और यहाँ पर आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस और मार्क्स दिए गए हैं, आप इन्हें देख सकते हैं। इसके बाद आपको बताया गया है कि आपका जो पेपर होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। इसके बाद दोस्तों syllabus for examination of माली, सफाई वाला, इन सब का सिलेबस यहाँ पर दिया हुआ है। जनरल इंटेलिजेंस में जो टेंथ स्टैंडर्ड का जो आपका सिलेबस होगा और यहाँ पर आप अलग अलग टॉपिक्स के बारे में देख सकते हैं। जैसे पहला है जनरल इंटेलिजेंस, इसके बाद जनरल अवेयरनेस, इसके बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और उसके बाद आगे चलकर इंग्लिश लैंग्वेज। यहाँ पर टोटल आपको पूरा सिलेबस दिया हुआ है, आप इन्हें देख सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कमेंट शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अब इसके बाद इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। तो जो पहला पॉइंट है इसमें आपको बताया गया है कि आपके आने जाने का खर्चा जो है आपको खुद उठाना होगा। और इसके बाद आगे चलकर जो पॉइंट एफ है इसमें आपको बताया गया है कि आपका जो इन्वेलप होगा उसके बाहर आपको पोस्ट का नाम लिखना होगा, यानी कि application for the post of आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपको कैपिटल लेटर्स में लिखना होगा। और साथ में ही दोस्तों आपको वहाँ पर कैटेगरी का नाम भी लिखना होगा। और इसके बाद आगे चलकर जो एच पॉइंट है इसमें आपको बताया गया है कि जो कैंडिडेट रिजर्व कैटेगरी से भरते हैं उनका जो सर्टिफिकेट होगा, जैसे कास्ट सर्टिफिकेट है, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है, नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट है या फिर इनकम है, एसेट सर्टिफिकेट है, ये सभी सर्टिफिकेट्स आपको आपके एप्लीकेशन लेटर के साथ अटैच करनी होगी। और दोस्तों आपका education qualification, technical qualification, experience, caste और डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, ये सभी सर्टिफिकेट जो है आपको आपके एप्लीकेशन लेटर के साथ अटैच करनी होगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बात फिर बता दूं, आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं भेजने हैं। और इसके बाद जो जे पॉइंट है इसमें आपको बताया गया है कि आपका जो एप्लीकेशन लेटर होगा अगर इनकम्प्लीट हुआ या फिर अनसाइंड हुआ या फिर उस पर एल टी आई यानी कि लेफ्ट थंब इंप्रेशन या फिर राइट थंब इंप्रेशन नहीं हुआ तो आपका जो Application Form है उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और इसके बाद आपको बताया गया है कि आप जो अपना Application Form है उसे हिंदी और इंग्लिश में दोनों में भर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी इस भर्ती से रिलेटेड। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं तो आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों इस भर्ती का फॉर्म कैसे फिल करना है इसका वीडियो भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। और दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Online Form करके एक साइट का लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर जाकर आप इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं और साथ ही इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों आप वहां से इस भर्ती का Application Form भी डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर करें और दूसरे जॉब नोटिफिकेशन और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए हमारे YouTube channel OnlineFormOfficial को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि आने वाली सभी भर्तियों की जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।